जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya classes. आज का हमारा Topic है वैदिक संस्कृति के कुछ एमसीक्यू क्वेश्चनों पे चर्चा करने का। इससे पहले हम दो वीडियो और लेके आ चुके हैं जो कि एग्जाम में एमसीक्यू क्वेश्चन वैदिक संस्कृति से जो आते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए इस वीडियो में भी हम 40 क्वेश्चनों पे चर्चा करेंगे जो कि इस प्रकार है। पहला क्वेश्चन है, समाज में चतुर्विध वर्गीकरण का विचार प्राप्त होता है। ऑप्शन ए ऋग्वेद के नासदीय सूत्र में, ऑप्शन बी ऋग्वेद के केशिन सूत्र में, ऑप्शन सी अथर्ववेद के पृथ्वी सूत्र में, ऑप्शन डी ऋग्वेद के पुरुष सूत्र में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ऋग्वेद के केशिन सूत्र में। आपका दूसरा क्वेश्चन है, सोम पेय का संबंध निम्नलिखित में से किस वैदिक यज्ञ से था? Option A Agnishtom, option B Rajasuya, option C Sautramani, option D Vajapeya. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। थर्ड क्वेश्चन है, वैदिक देवता वरुण के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए उत्तर संकेत के अनुसार अपना उत्तर चुनिए। ऑप्शन पहले हैं एक दो तीन चार, हम इस कुछ पढ़ते हैं। जैसे एक पे है नैतिक व्यवस्था के संरक्षण थे, दूसरा है झंझावत के देवता, तीसरा पापियों को दंड देते थे, चौथा वर्षा के देवता। तो इसका कुछ ऑप्शन है, ऑप्शन ए फर्स्ट और सेकंड, ऑप्शन बी फर्स्ट और थर्ड, ऑप्शन सी फर्स्ट और फोर्थ, ऑप्शन डी सेकंड और फोर्थ। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फर्स्ट और थर्ड। फिर फोर्थ क्वेश्चन है आपका, वैदिक सभा और समिति को किस देवता की दो पुत्री कहा जाता है? इसका option A Indra, option B Agni, option C Prajapati, option D Brihaspati. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी प्रजापति। पांचवा क्वेश्चन है, छांदोग्य उपनिषद का संबंध किस वेद शाखा से है? Option A Rigveda, option B Yajurveda, option C Samaveda, option D Atharvaveda. तो इसका सही उत्तर होएगा ऑप्शन सी सामवेद। छठा क्वेश्चन है, अध्वर्यु का अर्थ होता है ऑप्शन ए धार्मिक मामलों में राजा का सलाहकार, ऑप्शन बी यज्ञ करने वाला पुरोहित, ऑप्शन सी यज्ञ के अवसर पर ऋचा पाठ करने वाला पुरोहित, ऑप्शन डी राजा का शिक्षक। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी यज्ञ करने वाला पुरोहित। आपका सातवां क्वेश्चन है, निम्न वैदिक शब्दों में कौन सा शब्द कृषि उपकरण का द्योतक नहीं है? ऑप्शन ए चर्षणी, ऑप्शन बी लंगल, ऑप्शन सी वृक, ऑप्शन डी सिर। तो इसका सही उत्तर होएगा ऑप्शन ए। आठवां क्वेश्चन है, राजा के निर्वाचन से संबंधी सूत्र पाए जाते हैं। Option A Rigveda, option B Yajurveda में, ऑप्शन सी सामवेद में, ऑप्शन डी अथर्ववेद में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ऋग्वेद में। हाँ जी, ऋग्वेद में ही राजा के निर्वाचन संबंधी सूत्र की चर्चा की गई है। आपका नौवां क्वेश्चन है, सुरा की आहुति किसका लक्षण है? ऑप्शन ए अश्वमेध, ऑप्शन बी गवामयन, ऑप्शन सी राजसूय, ऑप्शन डी सौत्रामणि। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सौत्रामणि। आपका दसवां क्वेश्चन है, राज्य के अधिकारी या फिर रत्निन किस यज्ञ से संबंधित होते हैं? ऑप्शन ए अश्वमेध, ऑप्शन बी राजसूय, option C Sautramani, option D Vajapeya. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राजसूय। आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस यज्ञ में 25 यूपों के प्रयोग का विधान है? Option A Rajasuya, option B Purushamedha, option C Ashwamedha, option D Vajapeya. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। आपका बारहवां क्वेश्चन है, होत्रा क्या है? ऑप्शन ए ऋग्वेद में देवों का आह्वान करने वाला, ऑप्शन बी ऋग्वेद में यज्ञ करने वाला, ऑप्शन सी उपासना करने वाला, ऑप्शन डी ऋग्वेद कालीन ऋषियों को। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उपासना करने वाले को। तेरहवां क्वेश्चन है, सुदास किस वंश का था? Option A Bharat, option B Sudas, option C Kanva, option D Satavahana. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कण्व वंश का। आपका फोर्टीन क्वेश्चन है, शिव का प्रथम रूप साहित्य में क्या मिलता है? Option A Yogi, option B Rudra, option C Pashupati, option D Kalyan कर। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रुद्र। आपका पंद्रहवां क्वेश्चन है, यूप क्या था? ऑप्शन ए याज्ञिक स्तंभ, ऑप्शन बी पाषाण स्तंभ, ऑप्शन सी विजय स्तंभ, ऑप्शन डी अश्वमेध स्तंभ। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। आप, आपका सोलहवां क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक कालीन आर्यों की पहचान किससे नहीं थी? Option A Indra, option B Marut, option C Som, option D Shiv. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी शिव। आपका सत्रहवां क्वेश्चन है, चित्रित धूसर मृतभांड किस काल से संबंधित है? ऑप्शन ए मौर्य काल, ऑप्शन बी वैदिक काल, ऑप्शन सी सैंधव काल, ऑप्शन डी बुद्ध काल। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी वैदिक काल। अठारहवां क्वेश्चन है, किस प्राचीन ग्रंथ में वर्ण व्यवस्था गुणों एवं अभिरुचियों पर आधारित थी? Option A Manusmriti, option B Vajasaneya Samhita, option C Gita, option D Ramayan. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गीता। उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन वैदिक राजतंत्र के अध्ययन में सहायक है? तो यहाँ कुछ वन टू थ्री फोर है। फर्स्ट पे है विदथ, सेकंड पे है सभा, थर्ड पे है परिषद, फोर्थ पे है समिति। तो इसका सही उत्तर है, पहले हम ऑप्शन पढ़ते हैं। Option A one two three, option B two three four, option C one two three four, option D three और फोर। तो इसका सही उत्तर है option C one two three four. आपका बीसवां क्वेश्चन है, वैदिक ग्रंथों में प्रयुक्त ऋत शब्द किससे संबंधित है? तो ऑप्शन ए ऋतु विज्ञान के अध्ययन से, ऑप्शन बी नैतिक व्यवस्था से, ऑप्शन सी धर्म से, ऑप्शन डी वैदिक सूत्रों से। तो इसका सही उत्तर है नैतिक व्यवस्था से। आपका इक्कीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में प्रयुक्त सीता शब्द का अर्थ निर्धारित कीजिए। ऑप्शन ए पृथ्वी की उर्वरकता, ऑप्शन बी राजा जनक की पुत्री, ऑप्शन सी ज्योति हुई भूमि, ऑप्शन डी हल रेखा। तो इसका सही उत्तर होएगा हल रेखा। आपका बाईसवां क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल में महत्व प्राप्त किए प्रजापति देवता में कौन से पूर्ववर्ती देव सम्मिलित हो गए? Option first, second, third, fourth इस प्रकार है। वाक, विश्वकर्मा, थर्ड पे है काल, फोर्थ पे है हिरण्यगर्भ। तो इसका ऑप्शन कुछ इस पर इस प्रकार है। ऑप्शन एक में है फर्स्ट सेकंड, ऑप्शन बी में है first second third, option C में है सेकंड और फोर्थ, ऑप्शन डी में है सेकंड थर्ड और फोर्थ। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सेकंड और फोर्थ। आपका तेईसवां क्वेश्चन है, अपने पुरोहित के साथ विधेय माधव के पूर्व की ओर प्रवचन की कथा निम्न निम्नलिखित में से वर्णित है। ऑप्शन ए ऐतरेय ब्राह्मण, ऑप्शन बी शतपथ ब्राह्मण, ऑप्शन सी गोपथ ब्राह्मण, ऑप्शन डी बृहदारण्य उपनिषद। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी शतपथ ब्राह्मण। तो आपका अगला क्वेश्चन है, जंगल की देवी आर्यन का प्रथम उल्लेख है। ऑप्शन ए ऋग संहिता में, ऑप्शन बी अथर्ववेद में, ऑप्शन सी अरण्य ग्रंथों में, ऑप्शन डी उपनिषद ग्रंथों में। तो इसका सही उत्तर होएगा ऑप्शन ए। आपका पच्चीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद के सूत्रों के विषय में कौन सा निम्नलिखित कथन सत्य है? तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर है। जैसे फर्स्ट में है उनमें हिमवत एवं मंजुवत का उल्लेख है। सेकंड, उनमें भौगोलिक शब्द जैसे आर्यवत और दक्षिणावत का उल्लेख है। थर्ड, उनमें उल्लेखित अधिकांश नदियां यम, गंगा और यमुना के पश्चिम में बहती हैं। और आपका फोर्थ, उनमें कुर, पांचाल और इक्ष्वाकु राजवंशों का उल्लेख है। तो इसके कुछ ऑप्शन इस प्रकार हैं। ऑप्शन ए में फर्स्ट और सेकंड है, ऑप्शन बी में फर्स्ट और थर्ड है, ऑप्शन सी में सेकंड थर्ड और फोर्थ है, ऑप्शन डी में फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ है। तो पच्चीसवें का सही उत्तर है ऑप्शन बी फर्स्ट और थर्ड। आपका छब्बीसवां क्वेश्चन है, गो अपहरण का प्रसंग में ऋग्वेद में प्रमुख रूप से आता है। ऑप्शन ए मलेच्छों का, ऑप्शन बी दास एवं दासुओं का, ऑप्शन सी पाणिनियों का, ऑप्शन डी निषादों का। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। आपका सत्ताईसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में उल्लेखित शत्रुद्रिक ऑप्शन ए वधु का व्यंजक है, ऑप्शन बी एक नदी का नाम है, ऑप्शन सी सुर बनाने में प्रयुक्त होने वाली एक पादप है, ऑप्शन डी एक यज्ञिक पशु है। तो सत्ताईसवें का आंसर है ऑप्शन डी ये एक यज्ञिक पशु है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, वैदिक संस्कृति के विषय में क्या सम्मिलित है? मतलब यहाँ पे ए बी सी डी बताया गया है और उसके सामने उनके कुछ मिलाप है, क्या वो सही है या गलत। तो हमें जैसे असुर के आगे है एक पवित्र पौधा, पुषान के आगे है जनजातीय सभा, रिक्त के आगे है मादक पेय और रिभु के आगे है बोनू, बोने। तो इसका सही उत्तर आपका अट्ठाईसवें का सही उत्तर है ऑप्शन डी। आपका उनतीसवां है, निम्नलिखित वेदांगों में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पे हमें नहीं पे फोकस करना है। ए पे कल्प, बी पे ज्योतिष, सी पे शिक्षा, डी पे निरुक्त। तो जैसे कल्प के आगे कर्मकांड है, ज्योतिष के आगे खगोल विज्ञान है, शिक्षा के आगे ध्वनि शास्त्र है, निरुक्त के आगे व्याकरण है। तो इसका सही उत्तर होएगा ऑप्शन डी निरुक्त। आपका अगला क्वेश्चन है तीसवां, निम्नलिखित में से कौन सी बातें उत्तर वैदिक काल के लक्षण हैं? हम फिर से पढ़ते हैं। आपका तीसवां क्वेश्चन है, आपका तीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बातें उत्तर वैदिक काल की लक्षण है? Option first second third fourth पे है। फर्स्ट पे जंगलों का व्यापक रूप से जलाया जाना, सेकंड पे लोहे उपकरणों का निर्माण, थर्ड पे ऋतुओं का ज्ञान, फोर्थ पे बड़े पैमाने पर सिंचाई। तो इसमें कुछ ऑप्शन है। ऑप्शन फर्स्ट में है वन टू और थ्री, ऑप्शन सेकंड में है वन टू और फोर्थ, ऑप्शन सी में है वन थ्री और फोर, ऑप्शन डी में है टू थ्री और फोर। तो इसका सही उत्तर होएगा ऑप्शन ए फर्स्ट सेकंड और थर्ड। आपका इकतीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में लोग इंद्र का निम्नलिखित प्रयोजन से आह्वान करते थे। ऑप्शन ए ज्ञान प्राप्ति, ऑप्शन बी मरो उपरांत जीवन, ऑप्शन सी जन्म मरण के चक्र से मुक्त, ऑप्शन डी भौतिक सुख एवं विजय। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी भौतिक सुख एवं विजय। आपका बत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उपनिषदों में उल्लेखित केकई जनपद का एक दार्शनिक राजा था? Option A Jabali Parvahan, option B Jamadagni, option C Shrutasen, option D Ashwapati. तो इसका सही उत्तर होएगा ऑप्शन डी अश्वपति। तैंतीसवां क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों में किसके साथ कृष्ण का विरोध का उल्लेख मिलता है? Option A Brahma, option B Rudra, option C Indra, option D Varun. तो इसका सही उत्तर है option C. Thirty four question है, ब्रह्म एवं आत्मा की अभि अभिनेता के विषय में उद्दालक अरुणी और उसके पुत्र श्वेतकेतु के बीच विख्यात संवाद किस उपनिषद में है? Option A Shvetashvatara Upanishad, option B Chandogya, option C Mundaka, option D Mandukya. तो चौंतीसवें का सही उत्तर है ऑप्शन बी। पैंतीसवां क्वेश्चन है, नील लोहित जो वैदिक ग्रंथों में उल्लेखित एक प्रकार का मतभंड है, किससे अभिन्न माना जाता है? ऑप्शन ए चित्रित दूसर भांड से, ऑप्शन बी लाल भांड से, ऑप्शन सी कृष्ण एवं लाल भांड से, ऑप्शन डी उत्तरी कृष्ण चमकदार भांड से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। छत्तीसवां क्वेश्चन है, वैदिक ग्रंथ में उसार भूमि का व्यंजक है। Option E Vraj, option B Kuliya, option C Suvyas, option D Khil. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी।
आपका सैंतीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में उल्लेखित यदु और तुर्वस थे। ऑप्शन ए दो सेनाई, ऑप्शन बी दो भाई, ऑप्शन सी दो राजा, ऑप्शन डी दो जन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दो जन। अड़तीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में अन्यवर्त शब्द किसके संदर्भ में प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए दास दस, ऑप्शन बी दासियों, ऑप्शन सी मलेच्छ, ऑप्शन डी यदु। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दस्यु। आपका उनतीसवां क्वेश्चन है, मैं कवि हूँ, मेरे पिता भिषज है और मेरी माता अन्न पीसती है, यह अवतारण कहाँ मिलता है? Option A Rigveda, option B Yajurveda, option C Dhammapada, option B Mrichchhakatikam. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। आपका चालीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक देवता इंद्र के विषय में क्या सही नहीं है? ऑप्शन है उसे भोज एवं सोमरस पीना पसंद है, ऑप्शन बी वह पूरों को नष्ट करने वाला था, ऑप्शन सी सर्वाधिक सुत उसी से ही संबोधित है, ऑप्शन डी वह ऋतु का धारक था। तो इसका सही उत्तर है कि वह ऋतु का धारक था। तो इसी के साथ हमने इस वीडियो को समाप्त करा है और हमने 40 क्वेश्चनों पर चर्चा करी है। इसके साथ साथ अभी तक हम दो इसकी वीडियो और लेके आ चुके हैं जिसमें हमने 40 क्वेश्चन एक में, 40 क्वेश्चन एक में, अब हम टोटल 120 क्वेश्चनों पे चर्चा कर चुके हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इसकी एक वीडियो और आएगी जिसमें 30 या 40 क्वेश्चनों पे हम, हम और चर्चा करने की कोशिश करेंगे। तो इसी के साथ वैदिक संस्कृति के सभी MCQ क्वेश्चन हम समाप्त हमने कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप हमें कमेंट करके बताइए कि अगले MCQ क्वेश्चन आप History के किस चैप्टर पे आप चाहते हैं, हम उस पे बनाने की कोशिश करेंगे। जय हिंद, जय भारत।